क्या आप 2020 के बेस्ट शेयर्स जानना चाहते हैं? क्या आप 2020 के टॉप थ्री BEST SHARE जानना चाहते हैं? क्या आप तीन ऐसे शेयर जानना चाहते हैं जो आपका जीवन यहाँ पर बदल सकते हैं? क्या आप तीन ऐसे शेयर जानना चाहते हैं जो आगे जाकर मल्टी बैगर्स बन सकते हैं? कौन से है वो तीन शेयर, जानिए मेरे साथ इस वीडियो में। नमस्कार, मैं ANKIT, आप है MARKET Maestroo में। 2020 के लिए BEST SHARE, देखिए 2020 काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि बड़ा करेक्शन देखने को मिला है और जब बड़ा करेक्शन आता है तो हम सभी को बड़े डिसीजन लेने पड़ते हैं और बेसिक्स के साथ यहाँ पर स्टिक करने पड़ते हैं। क्या बेसिक है तो सबसे पहले मैं आपको तीन पॉइंट में क्लियर करता हूँ। सबसे पहले तो हमें अच्छे शेयर लेना है, अच्छे शेयर हमें सस्ते में लेना है। सस्ता यानी कि जितना कम आप लोगे उतना बेनिफिट है, मैं आपको बताता हूँ इससे होगा क्या। दूसरा पॉइंट, एवरेज प्राइस आपका कम होगा। जो मैं आज आपको शेयर बताऊंगा वो काफ़ी ज़बरदस्त रहने वाले हैं, जिनमें आप SIP करोगे पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल, हमेशा तक के लिए आप यहाँ पर कर सकते हो। और जब आप यहाँ पर इनमें SIP करेंगे तो एक ही प्रिंसिपल काम आएगा, जितना नीचे आप खरीदोगे उतना ज़्यादा रिटर्न आप पाओगे। Lower the price higher the return, lower the price higher the return. तो इससे क्या होगा कि अभी ऐसा फेज चल रहा है जहां पर आप एवरेज प्राइस यहां पर कम कर सकते हो इन शेयर्स को यहां पर खरीद करके। और तीसरा आखिरी पॉइंट, जो मैं शेयर बताऊंगा ये एक दो तीन साल चार साल वाले शेयर नहीं है, ये फॉरएवर वाले शेयर है। फॉरएवर आपको अपने पोर्टफोलियो में यहां पर रखना चाहिए। अगला सवाल कि हम शेयर में इन्वेस्ट क्यों करते हैं, हम शेयर में यहाँ पर निवेश क्यों करते हैं? हम शेयर में इन्वेस्टमेंट करते हैं to create asset, wealth, corpus, पैसे बनाने के लिए, टू बिकम मिलीनियर, बिलीनियर बनने के लिए, है ना। तो आप मिलीनियर और बिलीनियर या करोड़पति आप यहाँ पर एक दो दिन में बन नहीं सकते। आप बन सकते हो तो सिर्फ यहाँ पर लॉन्ग टर्म में, रातों रात तो कुछ होगा नहीं, तो आप लॉन्ग टर्म में यहाँ पर बन सकते हो, सिंपल है। इसीलिए हम बोलते हैं कि शेयर में लंबे समय के लिए निवेश करो ताकि आपको लंबा बेनिफिट यहाँ पर मिल सके, है ना। तो लंबा समय यानी कि लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करना है तो कौन से शेयर में इन्वेस्टमेंट करना है जो शेयर लॉन्ग टर्म टिक सके। सीधी सी बात है, बहुत सारे शेयर रहते हैं दो तीन साल चार साल में खत्म हो जाते हैं। हमें ऐसा शेयर चुनना है जो लॉन्ग टर्म तक वैसा ही रहे जिसकी पोजीशन आज जैसे है। यानी कि एक लाइन में बताऊं तो प्रेडिक्टेबल बिजनेस, प्रेडिक्टेबल शेयर हमको यहां पर चुनना है। कमाल की बात मैं आपको बताता हूं, शेयर बाजार में निन्यानवे प्रतिशत लोग अभी जो मैंने बताया है ठीक उसका उल्टा काम करते हैं और अपनी वेल्थ को यहाँ पर गंवा देते हैं। इसलिए हम शेयर बाजार को भी बोलते हैं कि लोगों का पैसा यहाँ पर डूब जाता है। निन्यानवे प्रतिशत लोग क्या करते हैं, स्मॉल वैल्यू वाले शेयर को यहाँ पर खरीदते हैं। वो सोचते हैं कि मल्टी बैगर शेयर तो वो होते हैं जो दस बीस तीस चालीस पचास रुपए में मिलते हैं, वो मल्टी बैगर है, वो आगे जाके हज़ार दो हज़ार तीन हज़ार के बन जाएंगे तो हमारे तो बहुत ही पैसे यहाँ पर बन जाएंगे। ये सोच ही यहाँ पर गलत है और आगे जाकर वो 10 20 5 रुपए वाले शेयर शून्य हो जाते हैं, जीरो हो जाते हैं, चलते भी नहीं है और एट द एंड वो यहाँ पर अपने निन्यानवे प्रतिशत लोग सब चीज़ यहाँ पर गवा देते हैं। एक प्रतिशत जो समझदार लोग रहते हैं वो यहाँ पर बड़े शेयर में यहाँ पर निवेश करते हैं। हमेशा याद रखिए कि रिच बनना है तो हमेशा याद रखो एक ही प्रिंसिपल है, बड़े शेयर के साथ ही यहाँ पर बन सकते हो। जब क्रैशेस आते हैं, ऐसे बड़े क्रैशेस हमको जब जब देखने को मिलते हैं तो मैं नहीं, इकोनॉमिक्स हमें ये बताता है, इकोनॉमिक्स हमें ये बताता है स्टिक विथ मार्केट लीडर। आपको चुपचाप सारी चीज़ें छोड़ के मार्केट लीडर के साथ यहाँ पर जुड़ जाना चाहिए। हर कैटेगरी के मार्केट लीडर फाइंड आउट करके सिर्फ उसी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। इसके दो बेसिक कारण होते हैं। सबसे पहला कारण होता है कि यहाँ पर ये गिरते कम है। अगर आप बाकी से कंपेयर करोगे तो ये गिरेंगे कम। देखिए मैं आपको एक सिंपल सा लॉजिक बता देता हूँ। दस रुपए का शेयर बीस रुपए होने के बजाय पांच रुपए हो जाएगा तो आपका पचास प्रतिशत नुकसान हो जाएगा। सिंपल लॉजिक से देखिए, दस का बीस होना ज्यादा आसान लगता है कि दस का पांच होना, तो आप बोलोगे अरे दस का पांच तो तुरंत हो जाएगा, बीस में तो टाइम लगेगा। वही बड़े शेयर जब आप पिक करोगे दो हज़ार तीन हज़ार वैल्यू के, तो तीन हज़ार वाला शेयर पंद्रह सौ में आना बहुत ज़्यादा मुश्किल रहेगा, लेकिन दस रुपए का शेयर तुरंत पांच में आ जाएगा, एक ही दिन में आपको पता नहीं चलेगा। तो इसीलिए ये सबसे पहला रीज़न है कि ये कम गिरते हैं। दूसरा रीज़न, इनका वैल्यूएशंस काफ़ी अट्रैक्टिव हो जाता है during the time of crashes. जब क्रैश आता है, जब यहाँ पर रिसेशन टाइप की सिचुएशन आती है, जब सब चीज़ खराब हो जाता है, जब प्रेशर सेलिंग होता है, तो बेसिकली क्या होता है कि जो ट्रेडर्स रहते हैं, जो भर भर के शेयर यहाँ पर शेयर को इस प्रकार से पंप कर देते हैं, मोमेंटम देख के यहाँ पर खरीद लेते हैं, शेयर को बाय करते हैं, जिसके वजह से क्या होता है कि शेयर अपने आईवी इंट्रिंसिक वैल्यू से काफ़ी ऊपर में ट्रेड होने लगता है। तो वो शेयर आपको कभी इंट्रिंसिक वैल्यू पे यहाँ पर मिलता ही नहीं है। और जो बड़े शेयर्स रहते हैं, ब्लू चिप शेयर्स रहते हैं, वो 10-20 साल में सिर्फ एक या दो बार ही आपको अपने आईवी पे ट्रेड होते हुए नजर आते हैं, इंट्रिंसिक वैल्यू के पास आते हैं। बेसिक रीजन यही रहता है कि जब पैनिक सेलिंग होती है तो ये ट्रेडर जो है ये सारे के सारे शेयर को सेल करने लगते हैं, और जब यहाँ से ट्रेडर निकल जाते हैं तो शेयर अपने इंट्रिंसिक वैल्यू पे यानी कि अपने ओरिजिनल प्राइस पे यहाँ पर आके टिक जाता है, और वही टाइम सबसे अच्छा होता है इन्हें यहाँ पर एक्यूमुलेट करने का। तो आज मैं आपको तीन ऐसे ही शेयर यहाँ पर बताने वाला हूँ जो काफ़ी ज़बरदस्त शेयर है, जो आपके पोर्टफोलियो में यहाँ पर हमेशा और हमेशा के लिए रहना चाहिए, जो आपके पोर्टफोलियो में ग्रोथ देंगे, जो आपके पोर्टफोलियो में स्टेबिलिटी देंगे। इनमें से कुछ शेयर मल्टी बैगर बनेंगे, इनमें से कुछ शेयर आपके पोर्टफोलियो को डिफेंसिव बनाकर रखेंगे। सब कुछ मिला के ओवरऑल लॉन्ग टर्म में आपको ये शेयर बिलियनियर बनाएंगे। पहला शेयर कौन सा शेयर मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ, तो मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ। पहला शेयर मेरा सबसे पसंदीदा शेयर है और आने वाले समय में मल्टी बैगर बनने वाला है। मैं तो इसे मल्टी बैगर मान के ही चलता हूँ। यहाँ पर लोग अक्सर सवाल पूछते कि पिछला आप बताते हो कि Bajaj finance, Maruti, Kotak bank multi bagger share यहाँ पर बन गए, आप तो बताते हो बन चुके हैं, कौन से जो बनने वाले हैं। तो आज से 10 साल के बाद आप देखोगे कि जो मैं अभी शेयर बता रहा हूँ इसकी चर्चा हर जगह पे होगी, हर लोग इसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे। तो वो कौन सा शेयर है बताता हूँ कौन सा बिजनेस है, बताता हूँ। फंडामेंटल्स अगर मैं आपको बताऊँ तो ये शेयर बिल्कुल एक प्रॉफिट मशीन है, एक कंपाउंडिंग मशीन है, एक प्रॉफिट बनाने वाली, एक नोट प्रिंटिंग मशीन की तरह यहाँ पर इसके फंडामेंटल्स है। तो कौन सा है वो शेयर, सबसे पहले बिजनेस बताता हूँ। तो इनका बिजनेस है म्यूचुअल फंड का। शेयर का नाम आप सब जब सब यहाँ पर जान गए होंगे, शेयर का नाम है H D F C A M C. ज़बरदस्त शेयर है यहाँ पर, मेरा फेवरेट शेयर है, मैं तो इसे बहुत आप, आपको कई बार यहाँ पर मैं बता चुका हूँ। प्राइस टू इंटर अगर हम बात करें तो प्राइस टू इंटर देखिए वो होता है, मेंबर्स को भी मैं यहाँ पर बता रहा हूँ जिन्होंने ज्वाइन किया है वो भी काफ़ी कंफ्यूज है प्राइस टू इंटर और इंट्रिंसिक वैल्यू लेके। प्राइस टू इंटर वो होता है जिस प्राइस के नीचे आप इंटर कर सकते हो, और बल्क बाय आप तब कर सकते हो जब शेयर इंट्रिंसिक यानी कि अपने फेयर वैल्यू के नीचे में आ जाए। तो प्राइस टू इंटर तकरीबन तेईस सौ रुपये का है और ये शेयर अभी उसी के आसपास यहाँ पर चल रहा है। और अगर आप यहाँ पर इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू देखोगे यानी कि पूरे बिजनेस की अगर आप फेयर वैल्यू देखोगे एक शेयर का, तो वो तकरीबन निकल कर आता है पंद्रह सौ के आसपास विथ मार्जिन ऑफ सेफ्टी। तो बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पर ये शेयर है। फिलहाल अगर आपको लग रहा है कि ये पच्चीस सौ के ऊपर है, क्या करें, अगर अट्ठाईस सौ आ गया, तीन हज़ार आ गया तो क्या करें, लाइफ टाइम एस I P करना है। लेकिन जब भी आप यहाँ पर देखो कि पच्चीस सौ के नीचे ये शेयर आ रहा है तो आपको एक्यूमुलेशन तेज करना है, आपको ये एस I P को बढ़ा के तीन चार पाँच कर देनी है। उसके बाद जब ये शेयर आई वी के नीचे आ जाए यानी पंद्रह सौ के नीचे पहुंच जाए तब आपको इसमें बल्क बाय करना है, जितना आप चाहें तब आप कर सकते हैं, आपका रिस्क एकदम से कम हो जाएगा। तो ये था मेरा पहला शेयर। दूसरा शेयर ट्रैवल वाला शेयर। आप सभी यहाँ पर ट्रैवल करते होगे, आप सभी जान गए होगे कि मैं कौन से शेयर की बात कर रहा हूँ। आप सभी ट्रेन में यात्रा करते होगे, बिल्कुल शेयर वहीं से आता है, आप सभी ट्रेन की टिकट यहाँ पर कटाते होगे। बात यहाँ पर कर रहा हूँ, आप सभी ट्रेन का पानी पीते होगे और आप सभी ट्रेन में खाना भी ऑर्डर करते होगे। सारी चीज़ें क्या होती है, I R C T C से होती है। ये एक मोनोपोली बिजनेस है जिसका दूर दूर तक कोई कॉम्पिटिशन नहीं है, सिंगल किंग है, एकमात्र किंग है जिसका कोई कंपटीशन नहीं है। बहुत बड़ा मोट यहां पर क्रिएट करता है और एक बहुत बड़ा मल्टी बैगर यहां पर ये बनने वाला है या बन सकता है। इसे एक्यूमुलेट करते रहना है। देखिए तीन सौ बीस रुपए में आईपीओ आया था, अठारह सौ तक गया था, यानी कि छह महीने में आपके पैसे को छह गुना कर चुका है, एक करोड़ का छह करोड़ यहां पर कर चुका है। तो आप सोच सकते हो कि कितना माइंड ब्लोइंग यहां पर यह शेयर है। इसे कभी भी छोड़ना नहीं है, इनमें आप, इसमें आप हमेशा हमेशा SIP करते रहो, कभी सोचना ही नहीं है इसके बारे में, कोई डाउट ही नहीं करना है, क्योंकि सिंगल शेयर है तो पूरी की पूरी प्रॉफिट इसी को जाती है। चौदह लाख डेली लोग यात्रा करते हैं ट्रेन में, चौदह लाख डेली ट्रैवलर है। आप समझ जाओ कितना पैसा ये यहाँ पर बनाता है। इनफैक्ट ट्रेन यहाँ पर बंद हो चुकी है। बात तो हम इकोनॉमिक्स की करते हैं, वी शेप रिकवरी की, लेकिन शेयर में भी आपको वी शेप रिकवरी देखने को मिला है। ट्रेन लगातार बंद है लेकिन शेयर का दाम लगातार यहाँ पर ऊपर की तरफ जा रहा है। इसी से आपको इसका पोटेंशियल पता चलता है कि ये कितना बड़ा यहां पर मोनोपोली बिजनेस है।
मेरा तीसरा फेवरेट शेयर कौन सा है 2020 के लिए? तो बात इतनी सी बताता हूँ, दो मिनट में ये बन जाता है और क्या टेस्ट यहाँ पर आता है आप सब यहाँ पर जान चुके होंगे क्या है, नहीं जाने तो आगे भी बताता हूँ। देखिए, चाहे इंसान बिजनेसमैन हो, चाहे वर्कर हो, चाहे एम्प्लॉय हो, चाहे घर में रहता हो या हो लेबर, हर कोई इसको यहाँ पर, इसके प्रोडक्ट को यहाँ पर यूज़ करता है। छोटा हो या बड़ा, बच्चा हो या बूढ़ा, सभी यहाँ पर यूज़ करते हैं। कॉफ़ी की मैं बात कर रहा हूँ, सबके सब कॉफ़ी पीते हैं और ज़बरदस्त तरीके से कॉफ़ी पीते हैं। और कॉफ़ी तो हम एक ही पीते हैं, वो कॉफ़ी क्या है? नेस्कैफे। ये तो नेस्कैफे हम सब यहाँ पर पीते हैं। नेस्कैफे यानी कि कौन से शेयर की मैं बात कर रहा हूँ? बात कर रहा हूँ नेस्ले की, जो दो मिनट में बनती है वो बनती है मैगी की। यहाँ पर लॉकडाउन में सारे के सारे लोग यहाँ पर मैगी खा रहे हैं, अधिकतर लोग। उससे भी ज़बरदस्त चीज़ ये मोनोपोली क्रिएट करता है कॉफ़ी में, इसका कोई भी दूर दूर तक कॉम्पिटिशन नहीं है। मैगी और कॉफ़ी अगर आप देखोगे, उससे भी ज़बरदस्त चीज़ है, माइंड ब्लोइंग चीज़ है कि ये प्रेडिक्टेबल बिजनेस है। आज से पाँच साल पहले भी यही था, पाँच साल बाद भी यही कॉफ़ी बनेगी, दस साल बाद भी यही कॉफ़ी बनेगी, पंद्रह साल बाद भी यही कॉफ़ी बनेगी और पचास साल बाद भी यही कॉफ़ी बनेगी। और लोग भी आज भी यही कॉफ़ी पीते हैं, पाँच साल पहले भी पीते थे, पाँच साल बाद भी पियेंगे और पचास साल बाद भी पियेंगे। तो काफ़ी ज़्यादा प्रेडिक्टेबल बिजनेस है। अधिकतर लोग, मैक्सिमम लोग सोचते हैं यार इसका शेयर प्राइस जो है पंद्रह सत्रह हज़ार का है, तो सत्रह हज़ार का मैं शेयर खरीदूंगा तो वो कितना आगे यहाँ पर बढ़ेगा? ना ना ना, बढ़ेगा कितना वो तो मैं बताता हूँ, लेकिन उससे ज़्यादा ज़रूरी है कि गिरेगा कम। अब देखिए, अगर आप सत्रह हज़ार का शेयर ये लेके सोचते हो कि ये बढ़ने नहीं वाला है, तो इसका ग्रोथ पोटेंशियल अगर मैं बताऊँ तो आने वाले पाँच सालों में ये शेयर यहाँ पर डबल होने की पोटेंशियल रखता है। तो इतना ज़बरदस्त यहाँ पर ये बिजनेस है और लगातार लगातार बीस प्रतिशत के ऊपर यहाँ पर सालाना सालाना रिटर्न बनाकर दे रहा है। क्यों? क्योंकि ये एक मोनोपोली बिजनेस यहाँ पर क्रिएट करता है। अगर मैं इसके प्राइस टू इंटर की यहाँ पर बात करूँ तो प्राइस टू इंटर है यहाँ पर चौदह हज़ार रुपए का, और अगर आप इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करोगे तो इंट्रिंसिक वैल्यू तकरीबन ग्यारह हज़ार सात सौ के आसपास यहाँ पर आती है। फिलहाल ये शेयर इसके ऊपर अगर चलेगा तो आपको SIP करना है, एक एक शेयर यहाँ पर हर महीने लेना है, क्योंकि सत्रह हज़ार का शेयर है, एक महीने ले सकते, तीन महीने में एक बार लो, तीन महीने में नहीं ले सकते, छः महीने में एक एक शेयर अपने पोर्टफोलियो में ऐड करते चले जाओ। और जैसे ही अपने प्राइस टू इंटर पे आता है, एक शेयर के जगह तीन से पांच शेयर एक्यूमुलेट करो, और अपने जब इंट्रिंसिक वैल्यू के भी नीचे आता है तब आप यहाँ पर इस शेयर में बल्क बाय कर सकते हैं। अब मैं आपको यहाँ पर बताऊंगा कि ये शेयर को आपको परचेस कैसे करना है। देखिए, अगर आप अपने नॉर्मल डीमेट अकाउंट में शेयर को परचेस करोगे, मेरे बताए हुए शेयर को परचेस करोगे, तो आपका रिटर्न क्या होगा आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि आप दूसरे लोगों की बात सुन के कचड़े शेयर भी इकट्ठा करोगे और मेरे अच्छे शेयर भी लोगे, और उसके बाद ओवरऑल पोर्टफोलियो का रिटर्न आपका क्या है आपको खुद ही पता नहीं चलेगा। इसलिए बेटर है कि सबका अलग-अलग पोर्टफोलियो बनाओ। ये तीन शेयर का एक अलग पोर्टफोलियो बनाओ। कैसे अलग पोर्टफोलियो बनता है अगर आप नहीं जानते हो, वैसे तो मैं बहुत बार बता चुका हूं, मैं यूज़ करता हूं स्मॉल केस, आप भी यहां पर स्मॉल केस यूज़ कर सकते हैं। पोर्टफोलियो बनाकर आप यहां पर शेयर ले सकते हैं। कैसे लेना है तो चलिए मैं आपको यहां पर बता देता हूं।
सिर्फ आपको ऐप डाउनलोड करना है स्मॉल केस, और ऐप में आपको आ जाना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिख रहा होगा नीचे यहाँ पर वॉच लिस्ट में आना है। उसके बाद आपको जाना है यहाँ पर डिस्कवर स्मॉल केस, उसके बाद क्रिएट न्यू में आ जाना है और ऐड स्टॉक्स करना है। तो अभी मैंने आपको जैसे तीन शेयर बताया, H D F C M C कर देता हूँ, ये H D F C M C हो गया, I R C T C हो गया यहाँ पर, और तीसरा जो है नेस्ले यहाँ पर मैं कर देता हूँ। तो ये तीनों यहाँ पर ऐड हो गया। इसके बाद यहाँ पर ऊपर में आपको जाना है और यहाँ पर वेटेज के जगह जाके शेयर करना है, शेयर। तो यहाँ पर शेयर देखिए ऑटोमेटिकली है, तो यहाँ पर H D F C M C को मैं दो कर देता हूँ, एस I P start कर रहा हूँ तो दो की यहाँ पर लूँगा, I R C T C भी यहाँ पर दो कर देता हूँ, और नेस्ले क्योंकि प्राइस ज़्यादा है, वेटेज ऊपर नीचे ना हो इसलिए एक ही यहाँ पर रखता हूँ। अभी कमाल की बात देखो, पास्ट एक ईयर, पिछले एक साल में सत्तर परसेंट का रिटर्न बनाकर दिया है इस पोर्टफोलियो ने, जो ANKIT ने आपको बताया है। पिछले एक साल में सत्तर परसेंट और वहीं पे निफ्टी ने माइनस तेरह परसेंट, कहाँ माइनस तेरह परसेंट और कहाँ मेरा सत्तर परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न, तो आप समझ सकते हो कि कितने ग्रोथ वाले ये शेयर है। नाम दे दो यहाँ पर ऊपर सेव करके, बिग मल्टी बैगर्स यहाँ पर मैं नाम दे देता हूँ इस पोर्टफोलियो का। ज़बरदस्त बीस प्रतिशत सालाना, तो ये ऐसे यहाँ पर बिल्कुल बना देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ऊपर यहाँ पर इन्वेस्टमेंट ऑब्जेक्टिव भी लिख देता हूँ, बिग मल्टी बैगर्स, और फिर यहाँ पर आप चाहो तो सीधा नीचे जाकर यहाँ पर बाय स्मॉल केस कर सकते हो। अभी देखो मेरा ऑर्डर यहाँ पर प्रिपेयर हो रहा है, कनेक्टिंग टू ज़ीरोधा, और जैसे ये हो जाएगा तो मैं इसे यहाँ पर बाय कर सकता हूँ। आप भी इसे यहाँ पर बाय कर सकते हो, क्योंकि मैंने बाय ऑलरेडी करके रखा हुआ है तो मैं यहाँ पर बाय नहीं करूंगा फिलहाल। हाँ, अब आप सोच रहे होगे कि हो गया, तीन शेयर जान लिया, कैसे खरीदते हैं जान लिया, अब मैं चले जाता हूँ। लेकिन रुको, अभी मैंने बस तीन शेयर बताया है। क्या आप मुझसे अगला तीन शेयर जानना चाहते हैं दो हज़ार बीस के लिए बेस्ट? मैं आपको दस शेयर बताना चाहता हूँ, लेकिन क्योंकि समय, अ, वीडियो लंबा हो जाता है इसलिए मैं आपको तीन तीन करके बता रहा हूँ। तो अगला तीन शेयर अगर आप चाहते हो तो कमेंट करो। अगर कमेंट करके बोलोगे कि हाँ अगला तीन शेयर जानना है तो मैं आपको ज़रूर यहाँ पर बताऊंगा तीन शेयर, अगले तीन शेयर मेरे कौन से हैं इसी पोर्टफोलियो में ऐड करने के लिए, with price to enter and with intrinsic value. इसके साथ सारे जो देश की जो टॉप के ब्लू चिप कंपनीज है, ऊपर के बीस कंपनीज है, उनका मैं इंट्रिंसिक वैल्यू यहाँ पर ऑलरेडी बता चुका हूँ हमारे फैमिली मेंबर्स को जिन्होंने ज्वाइन किया है। अगर आप जानना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बाजू में ज्वाइन है, आप ज्वाइन करके जान सकते हैं। अब आप मुझे बताइए कि मेरे बताए तीन शेयर आपको कैसे लगा, ये भी आपको कमेंट में बताना है। अच्छा, मैं आपसे पूछ रहा हूं कि आपके तीन BEST SHARE कौन से हैं जो आपको लगता है कि वो आने वाले पाँच से दस सालों में बड़ा ग्रोथ दिखा सकते हैं, बड़े मल्टी बैगर्स बन सकते हैं। तो अपने पसंद के भी यहाँ पर तीन शेयर ज़रूर बताइए, मैं ज़रूर यहाँ पर देखूंगा कमेंट करके। इसके साथ आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया तो वीडियो में दीजिए यहाँ पर, आ, लाइक, इसके साथ शेयर करिए बाकी लोग के साथ, ताकि वो जान सके कि भविष्य के मल्टी बैगर्स वो नहीं जो सस्ते हैं, भविष्य के मल्टी बैगर वो है जो यहाँ पर अच्छे हैं। तो शेयर का काम मैं आपके ऊपर यहाँ पर छोड़ देता हूँ। इसके साथ mutual fund, bank, finance, share market, economy से रिलेटेड चीजें सीखना चाहते हो तो कीजिए नीचे चैनल को सब्सक्राइब। मैं आपके लिए ऐसे वीडियोस लेकर आते रहता हूँ। तो फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलूंगा आपसे जल्दी ही।